हाय गाइस, तो आज की वीडियो में कुछ बात करेंगे हम स्विंग सेटअप्स की। और उससे पहले सबसे कॉमन क्वेश्चन आता है, आप स्कैनिंग कैसे करते हो, ये सब करते हो, तो मैं नीचे पूरी प्लेलिस्ट का आपको लिंक डाल दूंगा जो स्विंग से रिलेटेड है, उसमें ये टॉपिक भी कवर्ड है, ठीक है। पूरी 20 मिनट की वीडियो है, आप वो देख सकते हो। दूसरी चीज़, टेलीग्राम फॉलो कर लो, क्योंकि टेलीग्राम पे ही मैं जल्दी अपडेट कर पाता हूँ सारे के सारे स्टॉक्स और अपडेट जैसे मार्केट चल रही होती है, ठीक है। तो ये तो हो गई बात ख़त्म। अब पहले डिस्कस कर लेते हैं कि इस हफ्ते का प्लान क्या होगा ट्रेड करने के लिए। तो सबसे पहले चलते हैं हम सेक्टर्स में, ठीक है। ये मैं सेक्टर कैसे चेक करता हूँ, तो आते हैं वीकली चार्ट पे, ठीक है। और कुछ नहीं करेंगे हम, बस स्ट्रॉन्ग सेक्टर्स को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो मैं ऑलरेडी आप देख चुके हो कि टेलीग्राम पे दो सेक्टर है मेरी ज़्यादातर नज़र में, क्योंकि जिनमें से पहला है मेटल और दूसरा है IT. ठीक है, देखो IT और मेटल दोनों ही ऐसे लग रहे हैं सेक्टर्स जो अगली रैली के लिए रेडी हो रहे हैं, ठीक है। वहीं पे ऑन the other and अगर आप देखो इंफ्रा is already up, तो ठीक है, सेक्टर जो मेरे को स्ट्रॉन्गेस्ट लग रहे हैं, ये नहीं कह रहा कि मैं वही स्ट्रॉन्ग है, जो स्ट्रॉन्गेस्ट लग रहे हैं। स्ट्रॉन्ग तो ऑब्वियसली सारे सेक्टर में तभी मार्केट रन कर रही है, ऐसे तो रन करती ही नहीं, ठीक है। एमएनसी भी अगर आप देखो तो एमएनसी भी थोड़ा बहुत रेडी हो रहा है, राइट। ऑटो में भी आप देखो वीकली में ब्रेकआउट आया। मीडिया बहुत ही बेकार चल रहा है। एफएमसीजी ठीक ठीक है, ये ये तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। बैंक्स भी, प्राइवेट बैंक्स हैं, पीएसयू वाले रैली कर रहे हैं, और प्राइवेट बैंक ये भी सेक्टर बढ़िया नहीं लग रहा। तो ऐसे हमने फटाफट सेक्टर देख लिए ऊपर ऊपर से। इससे क्या होता है, देखो इससे ये होता है कि जब आप स्टॉक सिलेक्शन में आते हो और फिर कोई स्टॉक पसंद आया और वो उसी सेक्टर का हो ना, तो फिर कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है कि इसका तो सेक्टर भी भाग रहा है, ठीक है। तो सबसे पहला स्टॉक जो मेरी वॉच लिस्ट में है वो है सनटेक रियल्टी। अब क्यों है ये स्टॉक, और इसको समझने के लिए आप मंथली बोल रहा हूँ, वीकली पे आ जाओ। वीकली में अगर हम देखें 526 एक ऐसा एरिया है जहाँ पर बार बार सेलिंग आ रही है। जब हम 526 को कट करेंगे, अब अगर हम यहाँ पर भी मैं दिखाऊंगा जो छोटा बेस बन रहा है डेली में, अगर यहाँ पर हम इसको तोड़ेंगे, वो डेली बेस यहाँ पर कैच होके निकलेगा, तो मेरे हिसाब से ये स्टॉक एक अच्छा बड़ा लंबा मूव दे सकता है, ठीक है। वहीं पे इसका डेली अगर हम जाके देखेंगे तो इसने यहाँ पर देखो अर्निंग्स के बाद अर्निंग्स में कुछ अलग सरप्राइज नहीं आया, ठीक है। तो अर्निंग्स के बाद अब देखो तो कुछ भी नहीं हुआ स्टॉक में, राइट। जो लो बन रहा था वो हायर लो बन रहा था। 4 दिन से बड़ा ही टाइट कंसोलिडेट हो रहा है। तो अगर स्टॉक इसके ऊपर 480 के ऊपर निकल के क्लोज देता है।
तो this could be another base और ये एक छोटा सा बेस को पॉप करके निकल सकता है। यहाँ से निकलने के बाद जब वो पूरी तरह इसको क्लियर कर देगा ना 520 वाले एरिया को, तो, तो मैं इसको एक्सट्रीमली स्ट्रॉन्ग मान लूँगा। बट यहाँ पर इसको बाय करना एक लो रिस्क पॉइंट मिल सकता है अगर वो इसको ब्रेक करेगा विद वॉल्यूम और सस्टेन करेगा, ठीक है। आ, कई लोग ये भी नीचे लिख देते हैं कि मेरे पास ये पड़ा है इसका क्या करूँ, वो पड़ा है क्या करूँ, इसको कब सेल करना है, कब बाय करना है। तो देखो, अगर आपके पास कोई स्टॉक पड़ा है और आपके पास उसका ट्रेड प्लान नहीं है, तो इसका मतलब है कि आपने वो गैम्बलिंग में ले लिया या फिर आपको नहीं पता आप क्या कर रहे हो। तो you should make your own rules, you should follow your own decisions. अच्छा, मैं मान लो कह दूं कि इसको बेच दो, तो आप बेच दोगे क्या? क्योंकि हो सकता है अगले दिन वो बीस परसेंट की रैली दे दे, मुझे तो नहीं पता, आपको तो नहीं पता, भाई किसी को थोड़ी पता होता है कल क्या होगा। हमारा काम होता है अपना ट्रेड प्लान फॉलो करना, रिगार्डलेस मार्केट हमारे को क्या उसके बाद प्रेजेंट करती है, ठीक है। अगला स्टॉक जो है मेरी लिस्ट में वो है कियोसिल। अब ये स्टील और मेटल का पार्ट है सेक्टर का। अगर आप देखो तो आप थोड़ा सा हैरान होगे, ये समझ नहीं आ रहा प्राइस एक्शन, लेकिन आपको समझना पड़ेगा स्टॉक ने एक बड़ा अच्छा मूव दिया है यहाँ से ऑलमोस्ट 170, ठीक है। क्लोजिंग लोगे तो 130, 130 का ये छोटी सी पुल बैक के बाद वापस से कंसोलिडेट कर रहा है एक बड़ा ही अच्छा टाइट 8 दिसंबर से लगभग 2 महीने से एक ही रेंज के अंदर है, ठीक है। एक रैली आई, सेल ऑफ आ गया। अब जो दूसरी रैली आएगी ये शेक आउट के बाद की, ये बहुत स्ट्रांग हो सकती है। यहीं से वीक हो जाएगा स्टॉक तो ये आउट ऑफ my list हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ से भी ये स्ट्रेंथ दिखाएगा तो इसका मतलब ये एक शेक आउट था, क्योंकि यहाँ पे ऑफकोर्स सारी दुनिया ने यहाँ पे एंटर करा होगा, फिर ऐसे लगेंगे, फिर से एंटर होगा तो ये अब नहीं आएगा वापसी, ठीक है। तो ये मेरी लिस्ट में दूसरा स्टॉक। तीसरा जिसकी हम बात करेंगे वो है जायसवाल। इसके लिए वीकली पे आ जाओ देखने के लिए, ठीक है। एक अच्छा base break, rally, next base बन रहा है, ठीक है। डेली में देख लो क्या बन रहा है, नेक्स्ट बेस बन रहा है। ये एक नेक्स्ट बेस है, जब ये टूटेगा बेस तब हम एंटर करेंगे और वॉल्यूम हमारे को नीचे दिख ही रही है, राइट। उसके बाद आते हैं साइल स्टील, सेम अगर आप देखो तो बेस ब्रेक अनदर बेस, जब तक हम इसके ऊपर नहीं, एक ये बड़ी रेजिस्टेंस है यहाँ पर और एक ये छोटी है जो 3 दिन का हाई सेम है, तो देखना पड़ेगा वॉल्यूम का भी, क्योंकि वॉल्यूम इसके अंदर ज़्यादा नहीं है स्टॉक के अंदर, राइट।
अगला आते हैं मेरा फेवरेट जो लग रहा है अभी चार्ट पे, वो है J S W steel. J S W steel को देखो, एक बहुत ही बड़ा दो साल का बेस था इसके अंदर, इक्कीस में से तीन साल का लगभग लगभग पूरा का पूरा बेस यहीं चॉप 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 अब जाके रैली दी है इसने। इस बेस को बड़े अच्छे रैली से तोड़ा है और वापस रीटेस्ट कर रहा है इस रैली आ, इस बेस को अपने। तो मैं जे एस डब्ल्यू स्टील में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ। डेली पे भी अगर आप देखोगे दो तीन बार ब्रेकडाउन की ट्राई करी बट नहीं हो पा रहा ब्रेकडाउन, और अगले ही दिन वापस से बायर्स ने इसको रिक्लेम कर लिया। तो जे एस डब्ल्यू स्टील में मैं डेफिनेटली इंटरेस्टेड हूँ, मतलब समझ लो पोजीशन बनाने का वेट ही कर रहा हूँ, इतना इंटरेस्टेड हूँ मैं जे एस डब्ल्यू स्टील में। ठीक है, नंबर वन लिस्ट में प्रायोरिटी में जो अगर कंसिडर करेंगे हम तो जे एस डब्ल्यू स्टील है पूरे हफ्ते के लिए। अगला स्टॉक जो है वो है हाईटेक पाइप्स, और ये तो एक भाई अच्छी की अच्छी रैली दे ही चले जा रहा है, दे ही चले जा रहा है, तो इसमें एंटर करना थोड़ा सा ट्रिकी होगा। और वीकली का देख के लग भी रहा है कि स्लाइट एक्सटेंडेड है, एक पुल बैक देगा तो मच मोर इंटरेस्टिंग हो जाएगा चार्ट। लास्ट जो चार्ट है वो ऐसा है कि इसको बनने में टाइम लगेगा, ये ऐसा नहीं है कि बना बनाया मिल जाए आपको, तो इसके लिए थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। बट ये मेरी लिस्ट में है किर्लोस्कर न्यूमैटिक। ठीक है, एक बड़ा ही साइडवेज चल रहा है। आप कह रहे हो कि ये स्टॉक क्यों पसंद करा, तो देखो जब ये एक इसने कितना लंबा बेस बना दिया अभी का आया होगा। ठीक है, अब अगर यहाँ पर स्लाइड वॉल्यूम तो नीचे देखने को मिल रही है, यहाँ पर स्टॉक अगर एक और रैली देके कंसोलिडेट करेगा और फिर जब तोड़ेगा ना तो ये भागेगा। ठीक है, ये मेरा प्लान है। इसके अंदर मेरे पास इसका एक और भाई भी पड़ा है। और अक्सर आपने देखा होगा अगर किसी स्टॉक का एक नाम भाग रहा होता है ना तो जनरली दूसरे में भी हो सकता है वही पावर अपने आप आ जाए। ऐसा क्यों होता है मुझे तो नहीं पता भाई। देखो आइनॉक्स विंड भागा, आइनॉक्स ग्रीन भी मेरी लिस्ट में पड़ा है, देखोगे तो आइनॉक्स ग्रीन ऑलमोस्ट सेटअप हो रखा है। ठीक है, और मैं रेडी हूँ आइनॉक्स ग्रीन को ट्रेड करने के लिए, बट दुख सिर्फ ये होता है कि हमने 72 पे मिस कर दिया और अब 150 पे वही स्टॉक को बाय करने के लिए तरस रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर मेरा एक बार एस एल खा के भाग चुका, तो मैंने इसमें ऑब्वियसली एस एल लेके छोड़ा हुआ है, बट कोई नहीं, अब यहाँ पर दोबारा मौका मिलेगा तो ट्रेड करेंगे, वरना कोई नहीं, देखते हैं क्या कैसे होगा तब की तब देखेंगे। ठीक है, तो ये सारे स्टॉक्स हैं लिस्ट में। आप देख रहे होगे एल आई सी भी है। ऐसे चाहूँ तो मैं 25-30 स्टॉक बता सकता हूँ आपको, बट मैं हमेशा हाई प्रायोरिटी, जो high priority high low risk high rewarding stocks होते हैं उन्हीं को मेंशन करना पसंद करता हूँ, क्योंकि उन्हीं में मैं अपना पैसा लगाने के लिए रेडी हूँ। दिखाने को मैं भी आपको 25-30 स्टॉक दिखाकर पोस्ट करके जैसी कोई रैली करेगा उसके आगे रॉकेट लगा के चिपका के दिखा दूंगा कि लो जी मैंने बोला था भाग गए। ठीक है, तो मैं कोशिश करता हूँ कम से कम रहे स्टॉक्स मेरी वॉच लिस्ट में और वही रहे जो टॉप कैटेगरी के हैं। तो कई स्टॉक्स होते हैं जैसे एल आई सी, ये सब, ये सब के लिए मैं वेट कर रहा हूँ कि कब ये मेरे को मौका देंगे एंट्री का। ठीक है, तो बंद करते हैं वीडियो, यहीं तक थी। कोई क्वेश्चन हो तो पूछ लेना, मैं आंसर कर दूंगा। Thank you.